हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में हम बिहार स्टेट लेवल क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। ओके, यानी कि बिहार राज्य से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में कवर करेंगे, जो कि आपके बिहार स्टेट सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। उसके अलावा सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए साबित होने वाला है। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये मेरा पार्ट वन है। इसी तरह हम part by part videos upload करेंगे, जिसमें कि हम बिहार स्टेट लेवल क्वेश्चंस आपके लिए प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन हमारा है बिहार की राजधानी कहाँ है। ओके, भारत का एक राज्य जो कि बिहार है, इसकी राजधानी कैपिटल आपको बताना है क्या है। ओके, तो यहाँ पे फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Patna. Okay, Patna city जो है ये बिहार की क्या है, कैपिटल है यानी राजधानी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है बिहार का उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट। ओके, तो बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ है, तो ये भी बिहार के पटना में ही स्थित है। ठीक है, ओके, बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है, तो बिहार के पटना यानी कि कैपिटल में स्थित है, बिहार के कैपिटल में। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का राजकीय भाषा। ओके, बिहार का राजकीय भाषा क्या है, तो बिहार का राजकीय भाषा हिंदी व उर्दू है। ठीक है, यानी हिंदी और उर्दू है। ठीक है, बिहार का राजकीय भाषा क्या है, हिंदी और उर्दू है। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का राजकीय वृक्ष। ओके, राजकीय वृक्ष यानी कि राजकीय ट्री क्या है, पीपल का पेड़। ओके, बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है जी, पीपल का पेड़ है। ओके, क्या है, पीपल का पेड़। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार दिवस कब मनाया जाता है। ओके, यानी कि बिहार का जो स्थापना हुआ था ये बाईस मार्च और समथिंग ईस्वी को हुआ होगा, यानी कि बाईस मार्च को बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का राजकीय पुष्प यानी कि फ्लावर फूल क्या है, तो बिहार का राजकीय फूल आपका है गेंदा। ओके, बिहार का राजकीय फूल क्या है जी, तो गेंदा फूल है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है बिहार का राजकीय पशु। बिहार का राजकीय पशु जो है क्या है, तो बिहार का राजकीय पशु बैल है यानी कि ऑक्स। ठीक है, बिहार का राजकीय पशु क्या है जी, बैल है। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का जिला। ओके, बिहार में कुल कितने जिले हैं। ओके, तो बिहार में कुल जो डिस्ट्रिक्ट है वो टोटल थर्टी एट है यानी कि अड़तीस डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, बिहार में कुल थर्टी एट यानी कि अड़तीस डिस्ट्रिक्ट अवेलेबल है। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का प्रमंडल। बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं। ओके, तो बिहार में कुल नौ प्रमंडल है। कितने प्रमंडल हैं जी, नौ प्रमंडल बिहार में कुल मौजूद है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट बिहार का अनुमंडल। बिहार का प्रमंडल नौ था, तो बिहार का अनुमंडल कितना है, तो बिहार में कुल एक सौ एक अनुमंडल जो है मौजूद है। ठीक है, बिहार में कितने अनुमंडल है, तो एक सौ एक अनुमंडल है। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो डिस्ट्रिक्ट है वो है पटना। कौन है? पटना, जो कि बिहार की क्या है, कैपिटल है, राजधानी है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? बिहार में सर्वाधिक वर्षा यानी सबसे ज़्यादा वहाँ वर्षा होती है वो है किशनगंज। ओके, बिहार के किशनगंज इस जिला में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा किशनगंज। ओके, नेक्स्ट है, बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है? ओके, तो बिहार में औरंगाबाद एक ऐसा जिला है बहुत ही कम वर्षा होती है, ठीक है, वहाँ पे बहुत ही कम वर्षा होती है औरंगाबाद में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में सबसे ठंडा वाला जिला। ओके, बिहार में ऐसा कौन सा जिला है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ की सबसे ज़्यादा ठंड रहती है? तो वो है गया। ओके, यानी कि माइनस पाँच डिग्री तक जो है वहाँ ठंड चला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार में सबसे बड़ा नगर कौन सा है बताइए? बिहार में सबसे बड़ा नगर जो है वो है बिहार का सिटी, ओके, यानी कि कैपिटल जो कि पटना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा पटना। ओके, नेक्स्ट है, मूल रूप से बिहार का शब्द का अर्थ क्या होता है? यानी कि बिहार का शाब्दिक अर्थ मूल रूप से क्या होता है? तो बौद्ध मठ होता है, ठीक है। बिहार का अगर हम मूल रूप से शाब्दिक अर्थ निकाले तो बौद्ध मठ निकलता है, ठीक है, बौद्ध मठ। ओके, नेक्स्ट है, बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ, कब आरंभ हुआ? तो बिहार में नमक सत्याग्रह जो सत्याग्रह जो आरंभ हुआ था, शुरू हुआ था, ये 15 अप्रैल 1930 को शुरू हुआ था। कब शुरू हुआ था? 15 अप्रैल 1930 को बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ, स्टार्ट हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन कब हुआ? तो ये हुआ था 1580 ईस्वी में बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन हुआ था 1580 ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? बिहार विधानसभा में वर्तमान में प्रेजेंट में कितने सदस्य हैं? तो 243 सदस्य है प्रेजेंट में, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है, बिहार बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो बिहार से लोकसभा के लिए 40 सदस्य चुने जाते हैं। ओके, बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चु-, चुने जाते हैं जी? तो 40 सदस्य चुने जाते हैं, 40 मेंबर, 40 मेंबर चुने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो पटना उच्च न्यायालय हाई कोर्ट की स्थापना 1916 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1916 ईस्वी में हुई थी। बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं जी? तो बिहार में राज्यसभा की जो सीटें हैं टोटल 16 यानी 16 सीट्स अवेलेबल है, ठीक है। तो 16 ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ, यानी कब अलग हुआ? ओके, बिहार झारखंड मिला हुआ था तो ये पृथक कब हुआ बिहार से, आपको बताना है। ओके, तो ये 15 नवंबर 2000 को, 15 नवंबर 2000 को झारखंड जो है बिहार से पृथक हुआ, यानी अलग हो गया, ठीक है। तो 15 नवंबर 2000 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बिहार और उड़ीसा का विभाजन, यानी कि बिहार और उड़ीसा ये भी एक दूसरे से जुड़े हुए थे, तो ये भी कब अलग हुए, पृथक कब हुए, इनका विभाजन कब हुआ, इसका डिवीजन कब हुआ, तो इसका डिवीजन 1936 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। ओके, बिहार और उड़ीसा का विभाजन कब हुआ, 1936 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक जयप्रकाश नारायण थे। कौन थे? बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक जो थे जयप्रकाश नारायण थे, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संस्थापक कौन थे? बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी, ओके, इसके संस्थापक कौन थे? तो बाबू महेश्वर प्रसाद थे, ठीक है। बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी, इसके संस्थापक, इसके प्रति प्रति आप कह सकते हैं कि इस किसने प्रतिपादित किया इसका, तो, तो बाबू महेश्वर प्रसाद ने ये इसका संपादक थे, इन्होंने ही प्रतिपादित किया, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ? ओके, तो ये हुआ था पटना में। कहाँ हुआ था? पटना में, ठीक है। तो बिहार के पटने जिले में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई? बिहार में किसान सभा की स्थापना सहजानंद, सहजानंद सरस्वती के द्वारा की गई। ओके, किसके द्वारा की गई? सहजानंद सरस्वती के द्वारा बिहार में किसान सभा की स्थापना की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किस सन ईस्वी में हुआ था? तो बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किस इस सब इस सन में हुआ था, यानी किस स, किस शताब्दी, किस सेंचुरी में हुआ था? तो ये हुआ था मार्च उन्नीस सौ उनतीस में। ओके, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन जो है सन, सन मतलब हो गया डेट हो गया, ठीक है, यानी मार्च उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, ठीक है, मार्च उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार बंगाल से पृथक यानी अलग, पृथक मतलब अलग कब हुआ? अलग, अलग, ओके। तो बिहार जो है बंगाल से अलग हुआ था 1912 ईस्वी में, ठीक है। कब हुआ अलग? बिहार बंगाल से अलग हुआ 1912 ईस्वी में, ठीक है। तो option number B correct answer हो जाएगा 1912, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आज की इस वीडियो में मैंने 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर किए हैं, जो कि ये मेरा पार्ट वन वीडियो था जिसमें कि हमने बिहार जी के लेवल्स क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर किए हैं। इसी तरह हम इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके लिए अवेलेबल करते रहेंगे, ओके। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ओके। ओके, तो देखिए बिहार जी के से जितने भी क्वेश्चंस होंगे उसका जो है प्लेलिस्ट आपको बना करके आपको अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो पार्ट बाय पार्ट करके आप कवर कर सकते हैं सारे क्वेश्चन, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.